हाई दोस्तों, मैं गौतम कुमार, आप सभी के लिए एक और सियर पे चर्चा करने जा रहा हूं, जिसका नाम है इंडियन एनर्जी एक्स्चेंज लिमिटेड, सौट नेम आई एक्स उससे पहले उमीद करता हूं कि आप सभी अपने टिट्यूड के अनुसार, अपने जिन्दगी को खोसाल पुरुवग जी रहा है, और अपने बेवहार को इस परकार बनाए रखे हैं, ताकि किसी भी जीव जन्तु को कोई भी दिकत परसानी नहीं हो रही है, एक आवस्यक सु सार ही करें, धन्यवाद दोस्तों, चलते हैं आगे विडियो पर, इसके बारे में जानते हैं, 2007 में निगमित इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड बिजली की भौतिक डिलिवरी के लिए बिजली इकाईयों में व्यापार करने के लिए एक स्वचालित मंच और बु समझ में आ गिया होगा, सोट में, अब आगे चलते हैं थोड़ा इसके डाटा पर, जो कि में डाटा बोलते हैं इसको, मेरे इसार से, जैसा कि यह स्क्रीन पर दिख रहा होगा, मार्केट कैप 11,860 करोर, करेंट प्राइस 133 रुपिया, बावन विक का हाई लो 174 रुपिया और 116 रुपिया, स्टोप पी 49.8, बुक बहलू 8.8 सुनने रुपिया, डेविडेन डिल्ड 0.75%, आरोसी 51.8%, आरोई 49.4%, फेस बहलू 1 रुपिया, तो आरोसी, आरोई, जब पर दस्त है इसका, इसके हिसाब से इसका प्राइस इस लेवल पे चल रहा है, 133 रुपिया, जबकि बुक बहलू 8.8 रुपिया, आगे देखते हैं दोस्तों, वन येर का चार्ट, तो अप एंड डाउन दिख रहा होगा, आपको, काफी ज़्यादा आप एंड डाउन है, इस चार्ट में कुछ कहा नहीं जा सकता है, लेकिन हो सकता है कि ये अभी कुछ समय के लिए, 130 और 150 की बीच में चले, अब इस कंपनी में प्रोज, इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके पढ़ लेते हैं, कंपनी लगवा कर्ज मुक्त है, कंपनी ने पिछले 5 बर्षव में 19.1 CAGR की अच्छी लाव गृत्धी दर्ज की है, कंपनी का इप्वीटी पर अच्छा रिटर्म, ट्राक रिकॉर्ड, 3 साल का आरोई, 43.7% कंपनी लावांस भुकतान करती है, और 44.6% का, अब दोस है, इस टॉक अपनी बुक वैलू से 15 गुना पर ट्रेट कर रहे हैं, 15.1 यह, कारेसील पुंजी दिवस माइनस 343 दिन से बढ़ कर 87 दिन हो गये हैं, तो कौन्स जो है, ज्यादा कुछ नहीं है, लेकिन प्रोज अच्छी खासी है, कौन्स एक ही गरवर है, कि यह अपने बुक वैलू से 15.1 गुना पर ट्रेट कर रहे हैं, मतलब उतने टाइम्स, और पियर केंप ए रीजन अगर देखते हैं, तो गुजरात गैस, बीएसी, सेंचूरी, प्लाइबोर्ड, सीडी एसल, कैंप सर्विस, और सीला फॉर्म, ऐसा मीडियन कंपनी 85 कंपनी है, और स्कीन पर दीख रहा होगा, कहां से इसको लिया गया है, क्वाटर्ली रिजल्ट अगर देखते हैं, तो जून 2023 का क्वाटर्ली रिजल्ट, सेल्स एक्सो चार करोड, एक्सपेंस 22 करोड का, ओपरेटिंग प्रोफिट 82 करोड का, अधर इंकम 23 करोड का, अच्छा खासा अधर इंकम भी कर लेता है, इंट्रेस्ट 1 करोड, डिप्रेसियेशन 5 करोड, नेट प्रोफिट 74 करोड का, एपीएस 83 पैसा है, और टिटियम देखते हैं, तो 407 करोड का सेल्स है, बैलेंस सीट अगर देखते हैं, तो रिजर्ब इसके पास 695 करोड का है, जबकि सेयर कैपिटल 89 करोड का है, और ब्रोइंग 14 करोड, इंवेस्टमेंट 1204 करोड का कर चुका है, काफी ज़्यादा, टोटल एसेट 1449 करोड, इंवेस्टमेंट 1204 करोड का, अधर एसेट 120 करोड, टोटल एसेट 1449 करोड का हो चुका है, जो की, बहुत अच्छा है इस सेयर के लिए, लेकिन इंवेस्टमेंट अगर करें, तो अपने बुद्धी विवे का अनुसार, मेरा कोई सला नहीं है, इस सेयर में इंवेस्टमेंट करने का, तो धन्यवाद दोस्तों, आगे चलते हैं, कैस्ट फ्लो माइनस में है, मार्च 2023 में 166 करोड का, वह भी माइनस में, जबकि मार्च 2022 में 189 करोड का पलस में है, और सेयर ओल्लिंग पैटार्न देखते हैं, तो पर्मोटर के पास में है ही नहीं, पर्मोटर का नाम ही नहीं है, FIH के पास में 17.28%, DIH के पास में 21.11%, पब्लिक के पास में 61.33%, अधर 0.28%, नंबर ओफ शेयर ओल्लर से अगर देखते हैं, जो की सबसे नीचे में है, 16,3597 इतना पर्मोटर के पास में इसका शेयर है, और इसमें एक न्यूज है, जो की पुलाना अभी का नहीं है, जो की इस प्रकार है, बेवकाश्ट किया था कमपनी ने, 17.25 एनुवल जेनरल मीटिंग का, जो की 5 सितंबर को, और कुछ खास न्यूज है नहीं, इस शेयर में अगर कुछ बैड है, तो एक कैस प्लो मार्थ 2023 का, और दूसरा करेंड प्राइज जो की 133 रुपिया पर जा चुका है, जब की बुक बेलू 8 रुपिया 80 पैसा है, बकियवाद सब ठीक है, लेकिन इस शेयर में इन्वेस्टमेंट अगर करें, तो अपने बुद्धी विवे का अनुशार है, मेरा इन्वेस्टमेंट का कोई भी सला नहीं है, धन्यवाद दोस्तों, ओके, बाइबाई, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में,